नमस्क्राइब मेरा नाम है डॉक्टर पुरुधमन और आज इस वीडियो में हम बात करने वाल है उन 12 बैड हैबिट्स के बारे में जिसे हर इंसान को बचना चाहिए यह जो 12 बैड हैबिट्स में आपको बताने वाला हूँ अगर किसी की इंसान के अंदर है तो चांसे जादा है कि उसकी किड्नी खराब हो सकती है तो बहुत ज़रूरी हो जाता है अपनी किड्नी को बचाना और अपनी किड्नी को इन 12 बुरी आदूत से बचाना तो शुरूरात करते हैं सबसे पहले बैड हैबिट नमबर वन और वह है पानी की प्रॉपर अमाउंट का ना ले ना बॉड़ी के अंदर पानी की कमी होना अगर आपके होट सूखर हैं गला सूखर है आप पानी कम पीते हैं पानी नहीं पी पारें किसी भी कारण से अगर आपके बॉड़ी में पानी की कमी होनी शुरू हो जाती है तो उसे का सबसे बूरा असर आपकी किड्नी पे ही पढ़ना क्या होता है बॉड़ी में जितना भी वेस्ट में बन रहा है उसे फिल्टर आउट करना और यूरिन के तुरू बहा निकालना और यूरिन बनने के लिए बॉड़ी में सही अमाउन में फ्लूड यानि पानी का होना जरूरी होता है अगर आपकी बॉड़ी में पानी की कमी हो तो किड्नी को कम पानी के अंदर ही यूरीन की फॉर्मेशन करने पड़ती है यूरीन जादा यल्ल हो जाता है यूरीन पास करने में जलन हो जाती है तो अगर आपकी यूरीन का कलर बहुत जादा डार्क यल्लो आता है यूरीन करते समें जलन होती है तो आपकी शरीर की अंद तो आपकी कीटिनी काम करना छोड़ सकती है कम करना की शुरू करेगी और आपकी बॉड़ी की अंगर कि अंगर की अच्छी तरह के से होगी और जितना अच्छा बनेगा उत्रा अच्छा ही आपका टॉक्सिक में बॉड़ी से भार जाएगा तो हमने ध्यान क्या रखना है कि कि भी हमारा गला सूकरा है होंट सूकरे हैं जूरू का कलर यलो हो रहा है यानि हमारे श्रीर के अंदर पानी की कमी हो रही है और इस पानी को पूरा करना है हमने सही अमांट में पानी लेंगे हमारा यह जूरू का कलर है वो चेंज हो जाएगा हमारे जो लिप्स हैं वो मॉ पानी पीना शुरू करते हैं, अक्से हमने लोगों को देखा कि सुभी उठते ही खूप सारा पानी पीना शुरू करेंगे कि उन से उनका फेस पे ग्लो हाना शुरू हो जाएगा, मगर वो ग्लो तो नहीं आता, मगर उनकी किड्नी पे उसका असर जरूर पड़ता है, अगर आपकी बॉड़ी में पानी की रिक्वायमेंट से जाधा पानी लेना शुरू करते हैं, तो आपकी बॉड़ी में फ्लूट जाधा गया, अभी जो एक्स्टा अमांट फ्लूट है, इसे बॉड़ी अपने अंदर नहीं रख सकती, उसको बॉड़ी से बहार निकालना पड़ेगा, और ये काम किसका होता है, ये काम हमारी किड्नी इसका होता है, कि जुरूर से जाधा पानी जो मारी शिरीक अंदर भर गया है, उसको बॉड़ी से बहार निकालो, तो इस एक् तो दीरी-दीर, हम क्या देखते है कि अपना अपना फंप्शन से थो, पानी कम पीना दिक्कत है, पाणी का जादा पीना भी दिकत है, कि अपनी बोडी के अंदर फ्लूड की अधानी हो मुझ ने अपनी अपनी बोडी के अंदर लगे वे सेंसर्ज की ए, अगर आपको प्यास मैसूस हो रही है, गला सुकुरा है, होट सुकुरा है, तो पानी पीचिए, जुरू से जदा पानी का इंटेक किसी कारण से मत कीजिए, अगर आप करते हैं, तो छोटे टाइम के लिए तो कोई दिक्रत नहीं करेगा, पर अगर आप इसको हर में रोज करो हमारे ब्रेन को बहुत अच्छी लगती है, हम बहुत थके वे होते हैं, एक कप कॉफी का पेते हो और एक दम हमें बहुत अच्छा मैसूस होना शिरू हो जाता है, मगर सवाल यह उठता है कि ऐसा कॉफी कैसे कर लेती है, कॉफी को इसको करने के लिए ब्लड प्रिशर को ब यह बड़ा बीपी है आपके ब्रेन को अच्छा लग रहा है वो आपके कीड्नी को पसंद नहीं आता है जैसे बीप आपका बढ़ता है आपकी कीड्नी को जादा अमांट अव ब्लड जाना शुरू कर देता है और जब अगर अगर आप कॉफी दिन में एक कप केते हैं, दो आपके कीड्नी को अच्छान देखने को मिल सकता है तो आप सभी को चाहिए कि का यूज आप सही तरीकिसी किजी कभी इसका ओवर एक्सिस में इंटेक मत कीजी क्योंकि जितना अब कॉफी का इंटेक करेंगे हो सकता है कि आपकी कीड्नी को उतना जादा प्रेशर ब्लेड को में को मिले तो कॉफी का इंटेक समझदारी से खरी अब चलते हैं अपनी फोर्थ बैट हैबिट की और और वह है निकोटीन का इंटेक करना नीकोटीन क्या होता है निकोटीनिक ऐसा केमिकल है जो की हमारी ब्रेन को रिलाक्स करता है और अकसर इसे हम तंबाकों की nao albube कर दिन भाको की एन ब्लट प्रिश टेस और चीन डोसलिटास को में और प्रेश्टाइब हो जाता है ट्रांड़िते तो धाज हो ज़ती है वह सब भर जा इसका होगी जो सबसे जल has bizi हैं बड़ों करें रिघुटी वेसल्स को नुशान पuchआना शूरू करता है कि किडनी अपने फंक्शन को खोना शुरू करती है तो तमाकू का यूज आप किसी भी फ्म में करते हों चाले आप तमाकू करते हों या पर आप उसको तबाकू को छोड़ देना चाहिए क्योंकि तंबाकों के अंतर सिर्फ निकोटिन नहीं होता, निकोटिन जैसे बहुत सारी केमिकल इसके अंदर होते हैं, जो कि आपकी किड्नी को बहुत बुरा नुक्षान पुचा सते हैं, तो अगर आपको यह बैड है तो जरूरत है उसको छोड़ देने की, अब चलते हैं अ साथ साथ आपी किड्नी भी खराब हो सकती है, अब सवाल उठता है कि ऐसा कैसे हो सकता है, जब मैं अलकॉल अपने बॉड़ी के अंदर लेते हैं, तो बॉड़ी को अलकॉल बहुत जादा पसंद नहीं आता, बॉड़ी उसे बहुत तीजी से बहा निकालने कोशिश करती है और इसमें काम दो ही ओगन करते हैं, पहला लीवर, दूसरा किड्नी, जब हमारी किड्नी भी एक्स्ट्रा काम कर रही है, तो इस एक्स्ट्रा काम का बूरा आशार मारी किड्नी से पर सकता है, अलकॉल को बॉड़ी से बहा निकालने के लिए, किड्नी को बहुत हीजी से पर करनी पड़ी और सारी के सारी मीटिरियल को बाड़ी से बहार निकाला पड़ा अप यह काम आप कोई क्रीक्स काूं gy नहीं हों गेवागर अप इसे?", अगर आप इसे regular alcohol का intake करते हैं और extra of alcohol निल ला इंटेक करते हैं Protein हमारी body का building block है हमारी body में हर चीज जो बनी वे तो protein की बनी वी है मकर हम कौन सा protein खाने है उसके बहुत ज़्यादा मायनी होते है protein को अगर हम धिहान से दिखे तो 200 में उसको divide कर सेते एक होता है low density protein जिसको बॉड़ी में एबसॉब करना बहुत असान है और जो बोड़ी में किसी उप्राविक का नुकसान पैदा नहीं करता है दूसरा होता है हाई डेंसिटी प्रोटीन जो की पचाने में बहुत भारी होता है जिसे ब्रेकडाउन करना पड़ता है और इस ब्रेकडाउन जो बड़ा प्रोटीन का मॉलिकूल है उसे breakdown करने में बहुत सदा वेस्ट मिटल त्यार होता है इसे हम red meat भी कहते हैं तो अगर कोई इनसान daily basis पर red meat का consumption करता है इंटेक करता है तो उसकी kidney को हम तेजी से खराब होते वे देखते हैं क्योंकि red meat के अंदर अगर हम द्यान से देखें तो high density protein होता है जिसे breakdown करना पड़त फिश हो गया चिकन हो गया एग्स हो गया यह सारे low density protein में आते हैं जिसे हम white meat भी कहते हैं और हम इसको vegetarian प्रोटीन भी कहते हैं यह जो प्रोटीन होता है यह जो प्रोटीन होता है यह बहुत एली से अपसर हो जाता है और किसी टैप का भी बुरा असार नहीं नहीं चोड़त तो इसका बुरासार आपी kidneys पर जरूर जा सकता है तो ध्यान करकना है white meat daily लीजिए red meat occasionally लीजिए इससे हमारी kidney आपकी और और केसी बीटाइब का extra overload ना पड़े अब चलते हैं next bad habit के उपर और और वह है painkiller का use हमें दर्द हो रहा है doctor ने में दर्ती गोली लिखी और साथ में लिख दिया SOS कि जब दर्द आपके सहन से बहार जाए तब आपने दर्ती गोली खानी है मगर दर्द तो हमारी गुटने का हो रहा था या फिर में माइगरिन का दर्द हो रहा था तो एक गोली खाने से में आराम बिल जाता है तो हमें उसका और आगे ट्रीटमंट करनी की बसे दर्द की गोली लो और खाओ दर्द में आराम करो और अपने काम पे चाओ मगर यह जो बैड हैबिट होती है दर्द को सप्रेस कहने के लिए प्रेंग किलर खानी की किड्नी के लिए सबसे जादा खतनाक साबित होती है और इस कंडिशन को क्या कहते हैं एनेलजेसिक न अब बहुत को बहुत काम पेंगिलर खानी पड़ेगी और यह जो पीन किलर होती है यह हमारी किड्नी को बहुत बुरा असार पचाती है और खासकर निमोसलेट जैसी मेडिसिन्स या टैकलोफिन अग यह दो ऐसे पेंगिलर है जो कि इंडिया में बहुत कॉमनली यूज होत है तो बहुत जो चाहता है अगर दवाई आप लेते हैं बार-बार ले रहे है तो बहुत है किड्नी पहुत और भाल हो जाएंगे तो बहुत जरूरी होता है हमें अब पेंगलर से बचना पेंगलर तब लेना है जब ऐसे हैं और अगर आप पें हो रह थे तो पिछे कारण तो आप सभी ने इस इसका ध्यान अखना है कि पेन किलर तब खाना है जब दर्थ परदाश से पहारो अब चलते हैं अपनी नेक्स बैठ हैबिट के उपर और वह है अपनी शुगों कंट्रोल में ना रखना डायबेटिस एसी कॉमन दिक्कत है जो आपको हर घर में देखनी को मिल जाते हैं दूसर थीसरा इंसान डाइबेटिक का शिकार मिल जाता है और आपको जानके हयरान रे की चार में से एक डायबेटिक कि स्क्लाब होती ही होती है सबाह लैटी अशा क्यों होता है जब हमारी शुगर जाधा होते है हमारे बोड़ गंड के बलड के अंदर की तरह काम करना शुरू करती है और हमारी बोड़ी के अंदर जहां पर भी बहुत बारीक भारीक धमनिया है आर्टीज है वेन है उनके सेल्स को नुक्षान पोचना शुरू करता है चाहे वो मारे आइस के अंदर हो चाहे वो मारे नर्फ के सेल्स हो चाहे वो मारे किड्नी के ह तो हाई शुगर लेवल को कंडोर में रखना बहुत ज़ूरी होता है अब सबाली होता है कि शुगर की सही वैल्यूस क्या होती है शुगर आपकी जो मर्ची हो चाहिए वह फास्टिंग हो चाहिए वह पीपी हो हमेशा कोशिश करो कि वह तू हंड़ से नीचे रहे अगर आप अपकी किड्नी पर इसका बूरा सर बढ़ रहा होगा तो चाहिए आपको इंसुलिल ना पड़े चाहिए अपनी डाबेटिस की मेडिसीन को बढ़ाना पड़े अपने शुगर लेवल को तो आपकी किड्नी इस हाई शुगर लेवल की वज़ज से होने वले नुक्सान से नमक के अंधर तो हमारा BP शूट आप करना शुरू हो जाता है जिसका बोर आसर हमारी किन्नी पर पढ़ना शुरू होता है क्योंकि जितनी भी जो हाई बीप के पेशन्ट होते हैं उनमे भी डायबेटीस के तरह चार में से एक पेशन्ट के खराब हो जाती है और किड्नी करते हैं और बहुत होना मौन में इंटेक करते हैं कि रोटी खानी तो अचा सी खानी है पापड चाहिए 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 तो यह चोटी चोटी जो हम फूट हाविट्स बना रखे हैं हमने इसे हमारी बॉड़ी केंदर जुरूर से जाता सोडियम पहुंचाता है और ज़रूर से सोडियम प्लिड प्रिशर को बढ़ेगा और ब्लड प्रिशर से गिड्नी पर बुर असर पड़ेगा तो जितने भी आप अचाहर चट्निया खाते हैं तो कोशिश कीजिए कि उसे खाये घ्री बीसिस पे तीन हो टाइम अगर आप खाएंगे चाहर चट्नी है त अगर आपको पता है कि आप BP के पेशेंट हैं और आप इसे इग्नोर करते हैं तो यह पर बहुत भारी कर सकता है BP की जो नॉर्मल वैल्यूस होती है वो होती है 120 by 80 mmHg यह नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है अगर आपका ब्लड प्रेशर नीचे वाला डायसिस्टोलिक वाला 85-90-95 आरहा है तो यह आपकी किड्नी के लिए खतनाग साबित हो सकता है बहुत कोशिश कीजिए कि अपना ब्लड प्रेशर है डायसिस्टोलिक 80-85 की रेंज के लिए अगर इसे उपर जा रहा है तो आपकी किड्नी को नुक्सान होगा और सबसे बड़े कारें बीपी बड़ाने का मैंको पहले बता चुका हूँ यह वह कौफी हो आपका नमक का ऑवर इंटेक हो अपको तंबाको हो इन सारी चीजों को इंटेक करने से आपका ब्लड प्रेशर बढ़ता है और यह बड़ा ब्लड प्रेशर आपकी किड्नी को न तो आगे चेकल आपके किड्नी बहुता सकता है अर आपकी किड्नी फीड्नी फेल हो सकता है अब चलते हैं नेक्स बढ़ सब रहे हैं और वह है लाक अवसलीव, अगर आप बहुत बज्जी रहते हैं या फिर आप को बापते कैसे नीन नहीं मिल पाती या आप नाइट यह हैं दिन में जाधा सोते हैं डात को जाकते रहते हैं तो इससे क्या उट ने इन उन सर द्राइती है हमारा बें थका थका मैसूस करना शुरू हो जाता है और इस ब्ल osteवावन को जाधा थाका ने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगी दो रात जागे कोई दिक्कत नहीं होगी दो रात जागे कोई दिक्कत नहीं होगी अगर अगर आप रात सोते नहीं है आप बैट कि कुछ न कुछ करते रहते हैं काम करते रहते हैं आपकी बॉड़ी थक रही है आपका ब्रेन थक रहा है आप से इग आप दिन में लीजिए कि अपनी आप दज घंटे की नीन लीजिए अगर आप रात को जाकते हैं तो नीन हमें थोड़ी बढ़ानी पड़ती है जिसे हमारी बॉड़ी तो रिलाक्स कर सके और हमारी कोई किड्नी की दिखते ना देखनी को मिले अब चलते हैं अपनी नेक्स बै अगर आप ओवरवेट हैं मुटापा आपकी बॉड़ी में हैं और आप इसे एकनोर करते हैं तो ना से उससे आपको डायबेटिस होने की संभावना होती है साथ-साथ आपको ब्लड पेशर बढ़ने की संभावना होती है और ब्लड पेशर और शुगर जब यापकी और आपने वेट को अगर उसका वेट बढ़ रहे तो इस पर काम कीजिए एक्सरचाइस कीजिए कुकि जितनी एक्सरचाइस आप करेंगे आपका वेट अच्छा मंटेन होगा ना बीपी होगा ना आपको शुगर होगी और अपको किटनी रहेंगी अप चलते हैं next bad habit कि आपको खांसी का सिरफ दिया जाएगा, उसके अंदर सॉल्ट क्लोराफिनामीन होगा, इस क्लोराफिनामीन हमारी किड्नी के लिए बहुत जादा खतानाक होता है, यह हर किसी किड्नी को नुकसान नहीं पुचाता है, मकर दस में से एक चांस यह होते हैं, कि यह आपके किड्न अधर का सिरफ देख जाएगा, मकर अलिप्धिक मेडिसिन के अंदर कफ शिरफ के अंदर क्लोराफिनामीन जैसे इस सॉल्ट से हमें बचना चाहिए, क्योंकि आपके किड्नी को बहुत बुरा नुकसान पचाता है, उक सिर्फ बच्चों के नहीं सबस्ते होता जो कि दुनी तो हमें अपने आपको कुछ दवाईयों से बचा के रखना चाहिए खासकर हमें पेन किलर से और खासकर कफ सिरफ से अगर इन मेडिसिन से अपनी बाड़ी को बचा लेते हैं तो हमारी किड्नी काफ भी हद तक बच तक बच जाती है तो नीची डीवी निंबर पे कॉल रिकर साइंसी डीवी डॉक्रा से अप फ्री और फॉस नंसरेटेशन ले सकते हैं आप अपन्मेंट लेकर मुझ से भी आपकर मिल सकते हैं अब इसे की सथ आप से चलने की आगया चाहूँ है मैं इसे हैं अगली वीडियो में तब तक के लि हाnt ऑन्मेंग इसे एचाह मुझ यहां फ्री बंड़ की।